हेलो बच्चों, आज हम करेंगे ncert class third EVS का chapter 14 the story of food. इस चैप्टर में दो परिवार दिए गए हैं, एक वेनु का परिवार है और एक है रानी का परिवार। यहाँ पर कुछ पिक्चर दी गई है। जो फर्स्ट पिक्चर है उसमें वेनु की फैमिली है। वेनु की मदर खाना पका रही है, उसके जो फादर है वो फर्श की सफाई कर रहे हैं। सेकंड पिक्चर में रानी का परिवार है, रानी की मदर खाना पका रही है। सेकंड जो नीचे वाली पिक्चर है उसमें वेनु और उसका परिवार साथ में खाना खा रहा है और जो रानी का परिवार है उसमें जो मेल है घर के वो खाना खा रहे हैं, जैसे रानी का भाई, रानी के फादर और रानी उनको खाना सर्व कर रही है। थर्ड पिक्चर में वेनु साइकिलिंग कर रही है, उसके मम्मी पापा न्यूज़पेपर पढ़ रहे हैं और रानी के परिवार में रानी के जो फादर हैं वो न्यूज़पेपर पढ़ रहे हैं और रानी और उसकी जो मदर है वो रानी तो पानी लेके आ रही है, उसकी मदर भी कुछ सर पर लेकर आ रही है। Look at the pictures given above. आपको जो ऊपर पिक्चर दी गई है उनको देखना है और उसके बाद नीचे दो क्वेश्चन हैं जिनके आंसर आपको देने हैं। फर्स्ट क्वेश्चन है, what kind of work are people doing in both the families. दोनों परिवार में जो लोग हैं वो क्या काम कर रहे हैं। इसके आंसर में आपको लिखना है, Venu's family mother is preparing food, father is cleaning the floor. कि वेनु की जो मदर है वो खाना पका रही है और उसके जो फादर है वो फ्लोर की सफाई कर रहे हैं। All the people of the family are eating food together. और घर के सभी सदस्य एक साथ खाना खा रहे हैं। Mother and father are reading newspapers and Venu is cycling. Venu के मम्मी पापा न्यूज़पेपर पढ़ रहे हैं और वेनु साइकिलिंग कर रही है। सेकंड फैमिली है रानी की फैमिली। तो रानी की फैमिली में mother is cooking food, mother खाना पका रही है। Males of the family are having food, जो घर के मेल सदस्य हैं वो खाना खा रहे हैं। And Rani is serving the food, और रानी उनको फूड सर्व कर रही है। Rani and her mother are fetching water and Rani's father is reading newspaper. Rani और उसकी मदर कुएँ से पानी ला रही हैं और रानी के जो फादर हैं वो न्यूज़पेपर पढ़ रहे हैं। सेकंड क्वेश्चन है, is your family like any one of these family? If yes, like which one? क्या आपकी परिवार इनमें से किसी परिवार की तरह है और अगर हाँ तो किसकी तरह है? How is your family like theirs? और आपका परिवार इनकी तरह कैसे है? इसके आंसर में आप लिख सकते हैं, yes my family is similar to Venu's, all of us eat meals together. कि हाँ मेरा परिवार वेनु के परिवार की तरह है, हम सब भी साथ में खाना खाते हैं।
अब आपके लिए और क्वेश्चंस है। फर्स्ट क्वेश्चन है, do all the people in your family eat together, if not why? क्या आपके परिवार के सभी सदस्य एक साथ खाना खाते हैं और अगर नहीं खाते हैं तो क्यों नहीं खाते हैं? तो इसके आंसर में आप लिख सकते हैं all people in my family eat together during dinner time, कि मेरे परिवार के सभी सदस्य डिनर टाइम पर एक साथ ही खाना खाते हैं। सेकंड क्वेश्चन है, who eats last in the family? Family में सबसे लास्ट में कौन खाता है? तो इसके आंसर में आप लिख सकते हैं nobody, as we try to eat together most of the time, कि हमारे परिवार में लास्ट में कोई नहीं खाता है क्योंकि हम सब ट्राई करते हैं कि हम लोग एक साथ ही खाना खाएं। थर्ड क्वेश्चन है, who does not help in cooking food in the family and why? कि घर में खाना पकाने में मदद कौन नहीं करता है और क्यों? इसके आंसर में आप लिख सकते हैं I do not help in cooking because I do not know how to cook, कि मैं खाना पकाने में हेल्प नहीं करता हूँ क्योंकि मुझको खाना पकाना नहीं आता है। आप तो बच्चे हो ना, बच्चों को तो खाना पकाना आता ही नहीं है, तो इसलिए आप इसके आंसर में ये सब लिख सकते हैं। In the table some of the work done in the house has been mentioned. नीचे कुछ काम दिए गए हैं जो कि घर में किए जाते हैं। Find out who does them in your house and who does them in your friend's house. और आपको पता लगाना है कि उन काम को आपके घर में कौन करता है और आपके फ्रेंड के घर में कौन करता है। You can add some other work also to the list. और आप इन काम के अलावा भी दूसरे काम इसमें ऐड कर सकते हैं। तो बच्चों वैसे तो ये क्वेश्चन आपको खुद ही करना है, लेकिन आपके लिए सिर्फ ये एक एग्जाम्पल है जो मैंने फिल कर रखा है। कुकिंग फूड, फूड कौन कुक करता है? सबके घर में मदर ही, अ, खाना पकाती है, तो इसलिए मैंने इसमें मदर लिखा है। Buying things from the market, market से चीज़ें कौन खरीदता है? तो मदर एंड फादर, तो मैंने दोनों में ही मदर एंड फादर लिखा है। स्वीपिंग, झाड़ू कौन लगाता है? मोस्टली तो मदर ही लगाती है, लेकिन किसी किसी के घर में मेड भी लगाती है, इसलिए मैंने मदर लिखा है और मेड लिखा है। क्लीनिंग, क्लीनिंग द यूटेंसिल्स, बर्तन कौन साफ़ करता है? तो मदर भी बर्तन साफ़ करती है और कहीं कहीं मेड भी करती है, तो मैंने मदर भी लिखा है, मदर एंड मेड भी लिखा है। फिलिंग वाटर, पानी कौन भरता है? तो पानी घर में आ, सिस्टर भर सकते हैं, ब्रदर भर सकते हैं, मैंने लिखा है सिस्टर। आपके घर में जो भरता है आप वहाँ पे वही लिखना, और आपके फ्रेंड के घर में कौन भरता है ये भी आप उससे पूछकर यहाँ पे लिख सकते हैं। रीडिंग, रीडिंग कौन करता है? लगभग सभी लोग रीडिंग करते हैं, इसलिए मैंने यहाँ पर लिखा है एवरीवन। प्लेइंग कौन खेलता है? तो घर में जो बच्चे होते हैं वो खेलते हैं, जैसे मी एंड सिस्टर, यहाँ पे मैंने लिखा है कि मैं खेलता हूँ और मेरी सिस्टर खेलती है, और फ्रेंड के घर में मैंने लिखा है फ्रेंड, क्योंकि वो भी बच्चा है तो वो खेलता है।
Who does more work, ज़्यादा काम कौन करता है? In your house, in your friend's house. तो बच्चों सबके घर में जो मदर होती है वो ही सबसे ज़्यादा काम करती हैं, तो इसलिए मैंने लिखा है कि मदर और फ्रेंड्स के घर में friends mother. Where does what we eat come from, हम जो खाते हैं वो खाना कहाँ से आता है? The names of some food items are given below. नीचे कुछ फूड आइटम्स के नाम दिए गए हैं। Add some more names to the list. आपको इस लिस्ट में कुछ और नाम भी जोड़ने हैं। Draw a green circle around those item that we get from plants. और आपको एक ग्रीन सर्कल लगाना है उन आइटम्स के ऊपर जो हमको प्लांट्स से मिलते हैं। Draw a red circle around those item that we get from animals. और जो आइटम हमको एनिमल से मिलते हैं उनके ऊपर आपको एक रेड सर्कल लगाना है। तो बच्चों फर्स्ट में है हनी। हनी हमको कहाँ से मिलता है? हनी तो हनी बीज बनाती है, इसका मतलब ये एनिमल से मिलता है, इसलिए मैंने इसको रेड सर्कल किया है। टर्मरिक, टर्मरिक हमको पौधों से मिलती है, इसलिए ग्रीन। फिश एनिमल है तो रेड। चीज़, चीज़ भी हमको एनिमल से मिलता है क्योंकि चीज़ बनता है दूध से और दूध आता है गाय से। कॉर्न, कॉर्न, अ, हमको प्लांट से मिलता है इसलिए ग्रीन। मिल्क एनिमल से मिलता है इसलिए रेड। लेमन भी हमको एक प्लांट से मिलता है इसलिए हम, मैंने इसको ग्रीन किया है। चिली भी प्लांट से मिलती है, ग्रीन किया है। स्पिनच भी प्लांट से मिलता है, पोटैटो भी, अजवाइन भी, राइस भी। और फिर एग, एग हमको एनिमल से मिलता है, मीट भी हमको एनिमल से मिलता है, इसलिए मैंने इनको रेड किया है। फिर है बनाना और एप्पल, बनाना और एप्पल दोनों ही प्लांट से मिलते हैं इसलिए मैंने इनको ग्रीन किया है। फिर टोमेटो है, ऑनियन है, वीट है, ये सब हमको मिलते हैं प्लांट से, इसलिए इनको ग्रीन किया है। और कर्ड, कर्ड हमको मिलती है एनिमल से क्योंकि दूध से कर्ड बनती है और दूध हमको एनिमल से मिलता है। When you are sick do you take any medicine which we get from plants. जब आप बीमार होते हो तो क्या आप कोई ऐसी मेडिसिन लेते हो जो कि प्लांट से मिलती है? What do you take when you are get hurt. अगर आपको चोट लग जाती है तो आप क्या लेते हो? तो उसमें है बच्चों टर्मरिक। जो टर्मरिक होती है वो एंटीसेप्टिक होती है, तो अगर कहीं हमको चोट लग जाती है तो हम वहाँ पर टर्मरिक लगाते हैं, हल्दी। Have a stomach एक, और अगर कभी हमारे पेट में दर्द होता है तो हम क्या करते हैं? अजवाइन एंड ब्लैक साल्ट, जो पेट के दर्द के लिए बहुत अच्छा होता है। फिर है have cough and cold, और कफ एंड कोल्ड हो जाए तो क्या करते हैं? मिल्क एंड टर्मरिक और उसके अलावा तुलसी। तो दूध के साथ हम हल्दी लेते हैं और कभी-कभी हम तुलसी की चाय भी लेते हैं अगर हमको कफ एंड कोल्ड हो जाता है तो। फिर है have a tooth एक, अगर हमारे दांत में दर्द हो तो put clove oil on tooth, हम अपने जिस दांत में दर्द होता है उसके ऊपर क्लोव ऑयल लगाते हैं जिससे कि उसका दर्द ठीक हो जाता है। Choose the correct basket for each item, draw a line to match.
अब बच्चों यहाँ पर आपको क्या करना है कि यहाँ पे कुछ हमको आइटम्स दिए गए हैं तो आपको बास्केट के साथ में उनको मैच करना है कि जो फ्लावर है तो फ्लावर वाली बास्केट के साथ में, लीव्स है तो लीव्स वाली बास्केट के साथ में। तो बच्चों मैंने यहाँ पे लाइन ड्रॉ नहीं की है क्योंकि लाइन ड्रॉ करने से आपको यहाँ पे ज़्यादा कुछ समझ में नहीं आएगा, इसलिए मैंने जो आइटम्स हैं उनको बास्केट के बराबर में लिख दिया है। आप अपनी बुक में लाइन ड्रॉ कर लेना। जैसे फ्लावर है तो मैंने फ्लावर वाली बास्केट के पास में लिखा है, जैसे फ्लावर ऑफ कचनार, कॉलीफ्लावर, ये दोनों फ्लावर हैं तो फ्लावर वाली बास्केट के पास में मैंने इनके नाम लिख दिए हैं। उसके बाद है लीव्स। लीव्स कौन सी है? स्पिनच है एंड करी लीव्स है, तो ये मैंने लीव्स वाली बास्केट के पास में इनका नाम लिख दिया है। इसके बाद नीचे है फ्रूट। फ्रूट कौन कौन से हैं यहाँ पर? मैंगो है, आंवला है, जैक फ्रूट है, बनाना है, तो ये मैंने फ्रूट बास्केट के पास में लिख दिया है। फिर any other parts of a plant, plant के दूसरे पार्ट्स कौन से हैं? जैसे जिंजर है, कैरेट है, ग्राम है, फ्रेंच बीन्स है, लोटस स्टेम है, मस्टर्ड है, ये सब भी प्लांट के दूसरे पार्ट हैं जो कि मैंने जो बास्केट है अदर प्ला अदर पार्ट्स वाली उसके पास में इनका नाम लिख दिया है। आप अपनी बुक में लाइन ड्रॉ कर सकते हैं। तो बच्चों ये हमारा चैप्टर हो गया है। आपको वीडियो अच्छी लगे तो वीडियो को लाइक कर देना और चैनल को सब्सक्राइब कर लेना। ओके बच्चों, बाय।